नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज हम एक नाटक पढ़ेंगे जो कि कक्षा छः की हिंदी के अभ्युदय नामक पुस्तक से हमने लिया है। यह एक एकांकी नाटक है और इस नाटक में जो पात्र हैं, जो मेन करेक्टर लिए गए हैं, उसमें है पात्र जो है अनंत नाम का एक लड़का है, फिर अनंत के पिताजी हैं और प्रधानाचार्य यानी हेडमास्टर। तो ये जो है इसका पहला सीन यानी पहला दृश्य जो है नाटक का, वो उसमें है कि जो अनंत जो है पहले छठी कक्षा में पढ़ता है और अनंत के पिता जो है ना खेती करते हैं, फ़ार्मिंग करते हैं और एक दिन खेत से लौटने के बाद पिता ने देखा कि अनंत जो है अपने आँगन में, आँगन मतलब यार्ड में बैठकर सूत कात रहा है। सूत काटना मतलब वो जो धागे थ्रेड वीविंग करते हैं उसे कहते हैं। तो चलिए देखते हैं इनके बीच के जो डायलॉग्स यानी कि संवाद हैं। पहले पिता पूछता है, बेटा अनंत यह सब क्या है? तुम हमेशा सूत काटते रहते हो, पढ़ाई लिखाई कब करोगे? फिर अनंत उत्तर देता है, सूत काटते हुए वो बताता है, अध्यापक जी ने आज मुझे सूत काटने के लिए कहा है, यह मेरा गृह कार्य है। मतलब उसके अध्यापक ने, टीचर ने उसे सूत काटने के लिए, वीविंग करने के लिए बोला है और ये उसका गृह कार्य मतलब होमवर्क है। कल हमें कपड़ा बुनना यानी वीविंग करना सिखाया जाएगा, उसके लिए धागा तैयार करने के लिए करके ले जाना है, ये हमारा गृह कार्य मतलब होमवर्क है। फिर पिता बोलते हैं, पाठशाला में सूत भी काटा जाता है, इसकी क्या ज़रूरत है? पढ़ो लिखो, हिसाब किताब करो, इतना ही काफ़ी है। फिर अनंत बोलता है, पिताजी हमारी पाठशाला में सूत काटना, कपड़ा बुनना, लकड़ी की चीज़ें बनाना, बर्तन बनाना, खेती बाड़ी आदि सब सिखाया जाता है। तो पिता पूछते हैं, यदि ऐसा है तो मैं कल तुम्हारी पाठशाला आकर तुम्हारे प्रधानाचार्य से बात करूँगा। तो पहला सीन यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। तो ये जो है ना, <clears throat> पहले जो सीन है उसमें अनंत ने अपने पिताजी को बताया कि हमारे स्कूल में ना जो वीविंग करना, सूत काटना और कपड़ा बुनना और लकड़ी से ना वुड की चीज़ें बनाना, बर्तन, यूटेंसिल्स बनाना और खेती बाड़ी यानी एग्रीकल्चर की सब चीज़ें सिखाई जाती। तो पिता बोलते हैं अगर ऐसा है तुम्हारे स्कूल में तो मैं तुम्हारे टीचर से आके बात करूँगा। अब दूसरा दृश्य मतलब कि अब पर्दा गिरता है उसके बाद फिर दूसरा सीन आता है। तो दूसरे सीन में पिता अनंत के प्रधानाचार्य से मिलने के लिए पाठशाला यानी स्कूल पहुँचते हैं। पाठशाला गांव के बाहर एक मैदान में है और उसके चारों ओर बगीचा है, ग्रीनरी है और बगीचे में जो सब्जियां, वेजिटेबल्स उगाई हुई हैं। प्रधानाचार्य स्वागत करते हुए वेलकम करते हैं अनंत के पिता का। आइए, आप अनंत के पिता हैं ना? पिता बोलते हैं, हाँ, अनंत की पढ़ाई के बारे में जानना चाहता था और सोचा आपसे भी मिल लूँ।
फिर प्रधानाचार्य, बहुत अच्छा किया आपने, अनंत की पढ़ाई ठीक चल रही है, बहुत मेहनती है वह। फिर पिता बोलते हैं, धीरे से मतलब बहुत सॉफ्टली बोलते हैं, मैंने सुना है पाठशाला में सूत काटना, कपड़ा बुनना, लकड़ी की चीज़ें, बर्तन आदि बनाना और खेतीबाड़ी का काम भी सिखाया जाने लगा है। इससे हमारे बच्चों को क्या लाभ होगा? तो जब पिता उसके अनंत कैसे पूछते हैं तो प्रधानाचार्य कहते हैं, यह जानकर अच्छा लगा कि आप यह सब जानना चाहते हैं मतलब आप में क्यूरियोसिटी, उत्सुकता है जानने की, आइए मेरे साथ। पाठशाला का एक चक्कर लगाकर आप स्वयं ही देख लीजिए कि यहाँ शिक्षा देने का तरीका कैसा है, किस तरीके से, से यहाँ पे एजुकेशन दिया जाता है। फिर क्या होता है, दोनों का पाठशाला के प्रार्थना कक्ष में प्रवेश होता है। फिर दीवारों पर चारों ओर महापुरुषों की तस्वीरें, जो ग्रेट लीडर्स होते हैं उनके महापुरुषों की तस्वीरें और हर तस्वीर के नीचे उनके महापुरुषों के श्रेष्ठ उक्तियाँ लिखी हुई, उक्तियाँ मतलब कोटेशंस, उनके कोट्स। तो इसके बाद फिर प्रधानाचार्य <clears throat> लेके जाते हैं अनंत के पिता को। प्रधानाचार्य यहाँ सब मिलकर प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना कक्षा मतलब प्रेयर रूम है। फिर विश्व की ताज़ा खबरों की जानकारी दी जाती है, मतलब पूरे जो न्यूज़ में जो ताज़ा खबरें मतलब करंट न्यूज़ होती हैं उसकी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी जाती है। इस समाचार फलक, समाचार फलक मतलब नोटिस बोर्ड में जहाँ पे न्यूज़पेपर स्टिक किया जाता है, न्यूज़ लगाई जाती है, पर प्रतिदिन एक प्रेरक वचन लिखकर यानी कि एक कोटेशन लिखा जाता है और उसका अर्थ समझाया जाता है और राष्ट्रीय गीत गाया जाता है, नेशनल एंथम होता है। पिता को बहुत आश्चर्य से पूछते हैं, यह सब आप करते हैं? तो टीचर बोलते हैं, मतलब प्रधानाचार्य, नहीं, यह सब बच्चे करते हैं, हम उनका मार्गदर्शन करते हैं और उत्साह बढ़ाते हैं। फिर इसके बाद <clears throat> इसके बाद क्या होता है कि वो बहुत ही सरप्राइज़ होकर आश्चर्य से पिता पूछते हैं, ये सब आप करते हैं? तो प्रधानाचार्य कहते हैं, नहीं, ये सब बच्चे करते हैं और हम उनका उत्साह बढ़ाते हैं। फिर प्रधानाचार्य अनंत के पिता को पाठशाला के प्रांगण में ले जाते हैं, जहाँ से सभी कक्षाएँ दिखाई देती हैं। ग्राउंड में जहाँ पे मैदान में पाठशाला का जो ग्राउंड था वहाँ पे, वहाँ से सारी जो क्लासेस दिखाई दे रही थी और कक्षाओं में विज्ञान का मतलब साइंस, इतिहास, हिस्ट्री, भूगोल यानी ज्योग्राफी आदि विषयों से संबंधित शिक्षा दी जा रही थी। गणित मतलब मैथ्स की कक्षा में श्याम पट ब्लैक बोर्ड पर सवाल हल करके समझाए जा रहे थे, क्वेश्चन सॉल्व किए जा रहे थे मैथ्स के। कपड़ा बुनने की कला सिखाने वाली कक्षा में जाकर अध्यापक ने अनंत के पिता को बच्चों के हाथ से बुने हुए कपड़े भी दिखाए। फिर जहाँ पे जो वीविंग हो रहा था वहाँ पे जाके उन्होंने बच्चों से ने जो क्लो वो वीविंग की थी, कपड़े बनाए थे, उसका भी दिखाया अनंत के पिता को। फिर वहाँ से वे बगीचे में गए जहाँ पर क्यारियाँ में तरह तरह की सब्जियों के पौधे लगे थे।
तो वहाँ उसके बाद उन लोग गार्डन में जाते हैं, वहाँ पे जहाँ पे वेजिटेबल्स और प्लांट्स लगे होते हैं, वहाँ पे एक शिक्षक बच्चों को विभिन्न फ़सलों की यानी क्रॉपिंग के बारे की देखभाल करने के बारे में जानकारी दे रहा था और बीज यानी सीडिंग कैसे बोने चाहिए, सो करना चाहिए और उनके लिए मिट्टी कैसा, कैसी होनी चाहिए, उसका वो सब बता रहे थे। इसके बाद फिर ये सब देख करके जो पिता हैं वो तो पिता जो है ना बहुत खुश होते हुए बहुत ही हैप्पी हो जाते हैं ये सब चीज़ें देखकर जो प्रधानाचार्य मतलब हेडमास्टर ने उन्हें दिखाया। वाह, बच्चों को इस प्रकार सीखते देखकर मन प्रसन्न हो गया, किंतु अभी भी मेरे मन में यह प्रश्न उठा है, उठ रहा है कि बच्चों को ये व्यावसायिक शिक्षा पाठशाला में देने की क्या आवश्यकता है। इन्हें तो गणित, विज्ञान, इतिहास, भूगोल आदि विषय पर पढ़ लिख कर आगे बढ़ना चाहिए। तो पिता पूछते हैं कि इनको इसको मतलब ये बहुत अच्छा लगा मुझे, लेकिन ना यहाँ पे तो ये सब जो प्रोफेशनल पढ़ाई है, ये सब शिक्षा एजुकेशन देने की क्या ज़रूरत है, इनको तो मैथ, साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी ये सब सब्जेक्ट पढ़ाना चाहिए। तो प्रधान अध्यापक उन्हें बताते हैं, समझाते हुए कहते हैं सही कह रहे हैं आप, लेकिन बच्चों को इन विषयों का ज्ञान व्यावसायिक शिक्षा के माध्यम से मिले, क्या यह अधिक व्यावसायिक नहीं है? तो टीचर कहते हैं प्रधानाचार्य कि अगर बच्चों को ये जो प्रोफेशनल एजुकेशन अपने जो स्कूल की शिक्षा के माध्यम से मिले तो क्या ये व्यवहारिक नहीं रहेगा, मतलब कि ये सोशल या व्यवहारिक नहीं रहेगा उन्हें सीखना। तो पिता जो है ना बहुत थोड़ा असमंजस में पढ़कर मतलब वो थोड़ा हेजिटेट होते हैं और वो बोलते हैं कि मैं आपका तात्पर्य नहीं समझा, मतलब आपका मीनिंग मतलब क्या है ये मुझे समझ में नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं। व्यावसायिक शिक्षा द्वारा विषयों का ज्ञान कैसे संभव है? तो पिता बोलते हैं कि व्यावसायिक शिक्षा के द्वारा आप कैसे विषयों का सब्जेक्ट का नॉलेज दे सकते हैं बच्चों को। तो प्रधानाचार्य फिर मुस्कुराते हुए कहते हैं, देखिए कपड़ा बुनना हमारे देश के मूल व्यवसायों में से एक है। फिर इसकी शिक्षा देने के लिए हम पहले बच्चों को कपास के बारे में, कपास मतलब कॉटन के बारे में बताते हैं, यह किस स्थान पर उगती है और इसके लिए जलवायु यानी क्लाइमेट कैसा हो, मिट्टी यानी सॉइल कैसी हो और पानी किस मात्रा में, कितनी क्वांटिटी में वाटरिंग करना चाहिए, देना चाहिए आदि के बारे में हम बताते हैं। फिर इसी तरह जो भूगोल है या विज्ञान मतलब साइंस है, भूगोल, ज्योग्राफी है, जैसे कठिन विषय भी इन्हीं जानकारियों से संबंधित हैं। यानी जो ये जो सब हम प्लांटिंग और ये कपड़ा बुनना ये सब चीज़ें सिखाते हैं, ये साइंस और ज्योग्राफी सबसे रिलेटेड है, यानी कि इसमें सब्जेक्ट भी सीखते हैं और प्रोफेशनल एजुकेशन भी।
इसलिए बच्चे साथ साथ इन विषयों का ज्ञान भी सरलता से प्राप्त कर लेते हैं। विषय में उनकी रुचि, इंटरेस्ट बढ़ता है और जिज्ञासा यानी क्यूरियोसिटी भी बढ़ती है। फिर वे पुस्तकों से भी अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। बाकी विषय भी इसी तरह से वे सीखते हैं। तो टीचर उनको अच्छे से समझाते हैं कि ये जो खुद प्रैक्टिकल नॉलेज लेते हैं, उसके बाद फिर किताबों से पढ़ते हैं तो इन्हें और अच्छे से समझ में आता है। पहले स्वयं करके सीखना, फिर पुस्तकों से सीखना, इस विधि को हम अपनाए हैं। इससे बच्चों की क्रियाशीलता और रचनात्मकता बढ़ती है। क्या यह सही नहीं है? तो टीचर कहते हैं कि पहले हम उसको प्रैक्टिकल नॉलेज देते हैं, फिर थ्योरी नॉलेज देते हैं। इस तरह से हम, हमारी जो एजुकेशन सिस्टम है वो उस तरह से हम लोग काम करते हैं। इसकी क्रियाशीलता यानी एक्टिवनेस बढ़ती है, यानी क्रिएटिविटी, रचनात्मकता मतलब क्रिएटिविटी बढ़ती है। तो क्या ये सही नहीं है? फिर पिता उसके समर्थन में मतलब एग्री होते हैं और उनको सपोर्ट करते हैं। सही बात है, इस विधि से बच्चों में ना विषयों के साथ साथ उससे संबंधित व्यावसायिक ज्ञान भी पा लेंगे। हमारे ज़माने में तो सिर्फ पढ़ लिख कर और सुनकर ही सीखते थे। तो बोलते हैं पिता फिर बहुत हैप्पी हो जाते हैं और समझ जाते हैं कि इससे बच्चों को प्रैक्टिकल नॉलेज भी मिलेगा। हमारे टाइम पे तो सिर्फ किताबी पुस्तकी ज्ञान होता था। प्रधानाचार्य बोलते हैं, इस पाठशाला में बच्चे आँखों से देखकर, कानों को से सुनकर और नाक से सूंघकर, हाथ से छूकर सीखते और समझते हैं। मतलब बच्चे जो है तो अपनी आईज से देखते हैं और ईयर से अपना ईयरिंग हियरिंग करते हैं, सुनते हैं, नाक से स्मेल करते हैं, सूंघना मतलब स्मेल करना, और छू कर यानी टच करके सारे सेंस ऑर्गन्स अपना यूज़ करते हैं। इससे बच्चों का आत्मविश्वास भी बढ़ता है, यानी सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है और उन्हें लगता है हमें केवल पुस्तकों से पढ़कर ही नहीं सीखा, सीखना है, बल्कि सृजन यानी लर्निंग बाय डूइंग भी किया है। ये बहुत बड़ी बात है, बच्चों में एक कॉन्फिडेंस आता है कि खुद हमने वो चीज़ें की है जो हम पुस्तकों में पढ़ते हैं। फिर पिता बोलते हैं, आप ठीक कहते हैं, व्यावसायिक जीवन में इसकी बहुत आवश्यकता है। मैं समझ गया हूँ कि यह शिक्षा जीवन से जुड़ी हुई है। प्रधानाचार्य कहते हैं, हाँ, शिक्षा का उद्देश्य जो यानी कि जो मेन एम है एजुकेशन का, वो बच्चों को केवल साक्षर बनाना यानी एजुकेट बनाना ही नहीं होता, बल्कि आत्मनिर्भर, सेल्फ डिपेंडेंट और संवेदनशील बनाकर जीवन मूल्यों का विकास करना भी होता है। यहाँ बच्चे पर्व त्योहार यानी फेस्टिवल मनाते हैं, गांव के सभागृहों में यानी जो कम्युनिटी हॉल यानी सभागार होते गांव के, उसमें भाग लेते हैं। सम सॉरी सम, सभा समारोह में, मतलब समारोह यानी कि कोई भी उत्सव होता है उसमें एक दूसरे की मदद करते हैं, श्रमदान करते हैं और छोटे छोटे शैक्षणिक भ्रमण पर जाते हैं। यानी श्रमदान करना यानी मेहनत करना और सहयोग करना, और छोटे छोटे जो टूर लगते हैं शैक्षणिक भ्रमण, जो भ्रमण मतलब या टूर में पिकनिक टाइप का सबको एजुकेशनल ट्रिप में जाते हैं और साथ साथ पढ़ाई लिखाई भी करते हैं।
फिर क्या होता है, बोलते हैं सबके साथ मिलकर काम करते हुए सीखते हैं ये सारे बच्चे और देश के लिए प्रकाश बनकर जीना सीखते हैं। यहाँ पर इसी प्रकार प्रत्येक बालक अपने भावी जीवन के लिए तैयार होता है। फिर पिता बोलते हैं, बच्चों के भविष्य को नई दिशा देने के आपके ये प्रयास सार्थक हों, ऐसी मेरी शुभकामना है। मतलब एक न्यू स्टाइल से बच्चों को एजुकेशन देना जिसमें प्रैक्टिकल नॉलेज भी हो, बहुत ही अच्छी टेक्निक है। फिर चेहरे पर खुशी और मन में संतोष का भाव लिए अनंत के पिता प्रधानाचार्य को प्रणाम करके घर की ओर चल दिए। अब उन्हें अपने बेटे की पाठशाला पर बहुत गर्व हो रहा था, नहीं बहुत प्राउड फील हो रहा था। अब इसमें इस पार्ट में आए हुए देखिए बच्चों, एजुकेशन जो है ना, हमें आजकल एजुकेशन सिस्टम ऐसा ही होना चाहिए जिसमें कि हमें थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज भी हो, तो ही हम उसका सही उपयोग कर पाएंगे अपने जीवन में। सिर्फ किताबी पुस्तकी ज्ञान से काम नहीं चलता व्यवहारिक जगत में। चलिए इसमें कुछ आए शब्दार्थ देखते हैं, जैसे उक्तियाँ। उक्तियाँ मतलब होता है वचन यानी कोट्स, यानी किसी के जो महापुरुषों के कोट्स लिखे होते, कोटेशंस। समाचार फलक मतलब नोटिस बोर्ड। मार्गदर्शन मतलब राह दिखाना यानी गाइड, गाइडेंस। विभिन्न मतलब तरह तरह की यानी वेरियस टाइप्स ऑफ। व्यावसायिक मतलब व्यवसाय से संबंधित यानी बिजनेस से संबंधित, प्रोफेशनल। व्यवहारिक मतलब व्यवहार में आने वाला, प्रैक्टिकल। जलवायु मतलब आबो हवा यानी कि वहाँ का क्लाइमेट। क्रियाशीलता का अर्थ है काम करने की जो प्रवृत्ति यानी कि एक्टिवनेस। आत्मविश्वास मतलब अपने पर विश्वास होना, सेल्फ कॉन्फिडेंस। सृजन मतलब कोई चीज़ बनाना, निर्माण करना, that means creation, creativity. ये थे वोकेबलरी शब्दार्थ। अब इसमें आए हुए जो प्रश्न उत्तर हैं वो सब हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टेक केयर, बाय बाय।